SCORE CARD A Gaya. Junaid Kaliwala and omer Bahamed की क्या प्लेसिंग आई है? शो खत्म होने के बाद Junaid Kaliwala ने क्या कहा एंड अपने अदर बॉडी बिल्डर का क्या रिएक्शन था, किस बॉडी बिल्डर को कितनी कैश प्राइज मनी दी गई एंड Cbum ने जब ऑफिशियल रूप से अनाउंस कर दिया कि वो अब रिटायरमेंट लेने वाले हैं तो उनके फैंस के द्वारा उनको किस प्रकार से विदाई दी गई, इसका कंप्लीट वीडियो हम यहाँ पर लेके आ चुके हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपका दोस्त हर्ष पांडे। तो हम लोग 212 डिवीजन से स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर SCORE CARD में देख सकते हैं कि टोटल 212 डिवीजन में 8 बॉडी बिल्डर पार्टिसिपेट कर रहे थे और इसको जीते अहमद अस्कनानी और इनको जो कैश प्राइज मिलती वो मिलती चार हज़ार डॉलर इंडियन रुपीज़ के हिसाब से होता है तीन लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ तिरानवे रुपये। और यदि आप लोगों को 212 डिवीजन की complete comparing and top 6 winner plus Ahmed Ashkanani जीतने के बाद उनकी क्या स्पीच थी, यदि आप लोगों को इसको सुनना है तो आप हमारे चैनल में जाके इन सभी वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि हमने Prague Pro Show की सभी वीडियो को कवर किया है। अब हम अपने नेक्स्ट कैटेगरी के विषय में बात करें तो वो है क्लासिक डिवीजन और आप यहाँ पर SCORE CARD में किस बॉडी बिल्डर की कौन सी प्लेसिंग आई है उसको देख सकते हैं। विनर के विषय में बात करें तो क्लासिक डिवीजन को जीतते हैं रिचर्ड और इनको कैश प्राइज मिलता है पाँच हज़ार डॉलर इंडियन रुपीज़ के हिसाब से चार लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ इक्यानबे रुपये होते हैं। अब हम अपनी नेक्स्ट कैटेगरी के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारी नेक्स्ट डिवीजन है मेंस फिजिक डिवीजन, जिसमें हमारे दो Indian body builder Junaid Kaliwala and omer Bahamed participate कर रहे थे। अब आप यहाँ पर साइड में SCORE CARD में इनकी प्लेसिंग देख सकते हैं। omer Bahamed की प्लेसिंग आती है 13 और Junaid Kaliwala की प्लेसिंग आती है 16। हम आप सभी को बताना चाहते हैं कि 15 के बाद जितने भी बॉडी बिल्डर होते हैं उनको आईएफबीबी फेडरेशन के रूल के हिसाब से उनको 16 नंबर की प्लेसिंग दी जाती है। जैसे कि आप यहाँ पर बाकी बॉडी बिल्डर के भी आगे देख सकते हैं कि उनके नीचे प्लेसिंग के नीचे 16 नंबर दिया गया है, लेकिन ओरिजिनल में Junaid Kaliwala की कौन सी प्लेसिंग आई होगी, क्योंकि Junaid Kaliwala एंड omer Bahamed को सेम कॉल आउट में बुलाया गया था। हमने आपको कल ही मेंस फिजिक डिवीजन की सबसे पहले अपडेट दे दिए थे कि omer Bahamed एंड Junaid Kaliwala को थर्ड कॉल आउट में बुलाया गया था। मेंस फिजिक के विषय में बात करें तो इसमें टोटल 4 कॉल आउट बुलाए गए थे, first, second, third and fourth. Third call out में Junaid Kaliwala एंड omer Bahamed को बुलाया गया था। इस कॉल आउट के बाद भी जब फोर्थ कॉल आउट बुलाया गया तो उसमें भी 5 से 6 बॉडी बिल्डर थे, मतलब कि अपने Junaid Kaliwala एकदम लास्ट नहीं आए, जो कि काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि Junaid Kaliwala इस बार भी लास्ट आएंगे। वहीं पर हम Junaid Kaliwala के रिएक्शन के विषय में बात करें एंड उनकी फिजिक के विषय में बात करें तो Junaid Kaliwala की जो फिजिक है, जो उन्होंने ऑन स्टेज अपनी कंडीशन लेके आए हैं, वो सबको अचंभित कर दिया है। अपने हेटर्स के मुंह में एक करारा जवाब दिया है।
जो लोग कमेंट कर रहे थे कि अब Junaid Kaliwala को रिटायरमेंट ले लेना चाहिए, वो बुढ़ा हो गया है, वो हमेशा ही लास्ट आएगा, तो यहाँ पर Junaid Kaliwala जिस प्रकार से अपनी कंडीशन अपने बॉडी में इंप्रूवमेंट लेके आए हैं, इस विषय में यहाँ पर Junaid Kaliwala भी अपनी कुछ फोटो शेयर करते हैं एंड वो कैप्शन में कहते हैं, ये मेरा अभी तक का सबसे बेस्ट पैकेज है और ये हकीकत भी है। आप Junaid Kaliwala के पिछले वाले शो को देख सकते हैं एंड आप यहाँ पर करंट टाइम की इनकी बॉडी को कंपेयर करिए तो ज़मीन आसमान का आपको अंतर दिखेगा। उसके बाद Junaid Kaliwala कहते हैं, जो मुझको अचीव करना था वो मैं अचीव कर लिया हूँ। हर कोई यहाँ पर जीतने आता है और जीतने का मतलब केवल ये नहीं होता कि आप गोल्ड मेडल जीत जाए या आपकी प्लेसिंग फर्स्ट आ जाए। जीतने का मतलब होता है कि आप अपने पिछले वाले शो से ज़्यादा बेटर होके आइए और इस चीज़ को यहाँ पर Junaid Kaliwala ने प्रूव भी कर दिया। फ्रंट साइड से तो ये ऑसम दिख रहे हैं। आप यहाँ पर चाहे मिड सेक्शन देखें, ऑब्लिक देखें, एकदम बॉडी शार्प दिख रही है, कंडीशन भी ऑन पॉइंट स्टेज में आए थे। वहीं पर Junaid Kaliwala ने अपना बैक भी काफ़ी अच्छा इंप्रूव किया है। आप यहाँ पर इनके पिछले वाले शो से करंट टाइम के शो में जो इनकी बॉडी की कंडीशन है उसको कंपेयर करके साफ तौर पर समझ सकते हैं। तो दोस्तों Junaid Kaliwala ने जिस प्रकार से इंप्रूवमेंट इन दो सालों में किया है, यदि वो इसी प्रकार से कंसिस्टेंट रहें तो वो दिन दूर नहीं जब Junaid Kaliwala प्रो शो जीत के इंडिया को ओलंपिया में रिप्रेजेंट करेंगे मेंस फिजिक डिवीजन से। अभी हम Junaid Kaliwala के एम के विषय में बात करें तो अभी हमको Junaid Kaliwala मुंबई में दिसंबर मंथ में 22 तारीख को होने वाले प्रो शो में पार्टिसिपेट करने वाले हैं और उनको इस प्रो शो से काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है कि वो भारत में ही अपना ओलंपिया क्वालिफिकेशन लेंगे। अब उनको ओलंपिया क्वालिफिकेशन मिलता है कि नहीं मिलता वो बात की बात है, लेकिन जिस प्रकार से Junaid Kaliwala ने Prague Pro शो में अपनी बॉडी में लॉट ऑफ इंप्रूवमेंट लेके आए थे तो उससे हमको एक शाहरुख खान का डायलॉग याद आता है।
और हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं।
अब हम अपने दूसरे Indian body builder Omer Bahamed के विषय में बात कर लेते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि इनकी प्लेसिंग आती है थर्टीन और omer Bahamed हर शो में अपनी बॉडी में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट लेके आते हैं। omer Bahamed की कंडीशन के विषय में बात करें तो इनकी भी कंडीशन काफ़ी अच्छी आती है स्टेज में, जैसे कि आप यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। इनका फ्रेम एंड इनकी जो मसल क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी बाकी बॉडी बिल्डर की अपेक्षा दिखती है। अब इनको जजों के द्वारा क्या फीडबैक मिला है, जो भी अपडेट आएगी वो हम सबसे पहले आप लोगों के लिए लेके आ जाएंगे। एंड हमें उम्मीद है कि omer Bahamed हमको 2025 में फिर से ओलंपिया में इंडिया को रिप्रेजेंट करते हुए दिखेंगे। एंड आप सभी को omer Bahamed एंड Junaid Kaliwala के लिए कॉन्ग्रेचुलेसन लिखना मत भूलिएगा। अब हम मेंस फिजिक के विनर के विषय में बात करें तो इस कैटेगरी को जीते हैं ओमर सुलेमान और इनको मिलता है तीन हज़ार डॉलर। इंडियन रुपीज़ के हिसाब से दो लाख तिरपन हज़ार एक सौ पंचानबे रुपये होता है। हमने आपको तीनों division, classic division, men's physique division and two one two division के विनर के विषय में एंड उनको कितनी कैश प्राइज मनी मिली है, इन सब चीज़ के विषय में डिटेल पूर्वक बता दें। अब हम अपनी फोर्थ डिवीजन के विषय में बात कर लेते हैं, वो आती है ओपन कैटेगरी। और जैसे कि आप सभी को पता है कि इसमें क्लासिक डिवीजन के लीजेंड Cbum पार्टिसिपेट कर रहे थे फर्स्ट टाइम ओपन कैटेगरी से, और हमने इसका रिजल्ट आपको कल ही बता दिए थे कि इसमें Cbum की जो प्लेसिंग आती है सेकंड। तो जो अपने तीनों टॉप बॉडी बिल्डर को कितना कैश प्राइज मनी मिलता है उसके विषय में बात कर लेते हैं। फर्स्ट ओपन डिवीजन को जीतने वाले मार्टिन को तीस हज़ार डॉलर मिलता है। इंडियन रुपीज़ के हिसाब से पच्चीस लाख इकतीस हज़ार नौ सौ अंठावन रुपये होते हैं। सेकंड नंबर पे आते हैं Cbum, इनको मिलता है पंद्रह हज़ार डॉलर, इंडियन रुपीज़ के हिसाब से बारह लाख पैंसठ हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये होते हैं। थर्ड में आते हैं साउन क्लेरिडा और इनको मिलते हैं सात हज़ार डॉलर, इंडियन रुपीज़ के हिसाब से पाँच लाख नब्बे हज़ार सात सौ नब्बे रुपये होते हैं। और बाकी बॉडी बिल्डर की कौन सी प्लेसिंग आती है आप यहाँ पर SCORE CARD में देख सकते हैं। Cbum की सेकंड प्लेसिंग आने के बाद उनके फैंस काफ़ी ज़्यादा दुखी थे। उनको ऐसा लग रहा था कि इस डिवीजन को Cbum को ही जीतना चाहिए था, Cbum के साथ धोखा हुआ या फिर चीटिंग हुई है। लेकिन जब Cbum की सेकंड प्लेसिंग आने के बाद वो अपनी रिटायरमेंट के ऑफिशियल रूप से अनाउंसमेंट करते हैं तो उसके बाद उनके जो फैंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं Cbum की स्पीच सुनने के बाद। एंड आप यहाँ पर जैसे कि इस कैप्शन के माध्यम से उनका रिएक्शन भी देख सकते हैं। यदि आप लोगों को Cbum की स्पीच सुनना है After Show तो आप हमारे चैनल में जाके देख सकते हैं, क्योंकि उसकी अपडेट हमने आपको आज सवेरे ही दे दिए थे कि कौन ओपन डिवीजन से टॉप सिक्स विनर बना है एंड किसकी कौन सी प्लेसिंग आई है, Cbum ने क्या कहा है। जैसे कि आप यहाँ पर कैप्शन में भी देख सकते हैं कि Cbum काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है एंड वो कह रहे हैं कि मुझको कोई भी उम्मीद नहीं थी इस वाले शो से, मैं इस शो को जीतता हूँ या फिर हारता हूँ मुझको कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये शो मैं केवल अपने फैंस के लिए खेल रहा हूँ। अपनी कैटेगरी को छोड़ के एक नई डिवीजन में पार्टिसिपेट किया हूँ और यहाँ पास भी मेरी सेकंड प्लेसिंग आई है, तो इस प्लेसिंग और रिजल्ट से मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। तो वो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर स्पीच देते हैं एंड यहाँ पर Cbum अपनी स्पीच में ऑफिशियल रूप से अनाउंसमेंट करते हैं कि अब मुझको नहीं लगता कि मैं अब कोई भी दूसरा bodybuilding शो खेलूँगा, मैं जहाँ तक है कि कंफर्म है कि अब मैं रिटायरमेंट लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर Cbum कुछ इस प्रकार से कहते हैं। यदि आप लोगों को Cbum की कंप्लीट स्पीच सुनना है तो आप हमारे चैनल में जाके देख सकते हैं। अब उनके फैंस के द्वारा उनको किस प्रकार का रिएक्शन मिलता है After Show तो उसको देख लेते हैं। एंड आप लोगों को आगे भी इसी प्रकार से bodybuilding और कंपटीशन की सबसे पहले और सटीक जानकारी चाहिए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, प्लस बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिएगा।